Bitcoin के अंदर आज मेजर करेक्शन हमने देखा। Bitcoin यहाँ पर ट्रेड कर रहा था 36,000 डॉलर के राउंड पर एंड यहाँ पर एक मेजर करेक्शन आने के बाद Bitcoin करंटली ट्रेड कर रहा है 32,000 डॉलर के अराउंड पर। सो, ऐसे में आखिर किस डायरेक्शन में जो मार्केट है वो यहाँ पर मूव होने वाली है, क्या यहाँ पर पॉसिबिलिटीज बन रही है मार्केट को लेकर, साथ ही साथ आप लोगों के लिए बहुत ही सारी इंपॉर्टेंट अपडेट है मेरे पास। और आज इस वीडियो के अंदर इसी के बारे में हम शेयर करने वाले हैं। वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, इन्फॉर्मेटिव होगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एंड अगर आपने 2021 के स्टार्टिंग से मुझे यहाँ पर फॉलो कर रहे होंगे तो आप लोगों ने काफ़ी अच्छा मेन्यू बनाया होगा, क्योंकि मैं अपने चैनल के ऊपर डेली वीडियोस लेकर के आती हूँ जहाँ पर बात करते हैं कि किस तरीके से आप क्रिप्टो फील्ड के थ्रू एक पैसिव इनकम हर मंथ यहाँ पर जनरेट कर सकते हैं। सो अगर आप भी अर्निंग करना चाहते हैं, मेक श्योर करें कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। सो, सबसे पहले यहाँ पर बात करें आखिर किस डायरेक्शन में यहाँ पर मार्केट मूव कर रही है एंड ये जो करेक्शन हमें देखने के लिए मिला है आज यहाँ पर, ये किस वजह से करेक्शन यहाँ पर आया है। सो फर्स्ट एक फर्स्ट यहाँ पर काफ़ी सारी फड न्यूज़ जो है वो मार्केट में निकल करके आ रही है। सबसे पहले न्यूज़ की हम यहाँ पर बात करें तो जो यहाँ पर फार्मर प्रेसिडेंट थे यूएस के ट्रंप, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू के अंदर यहाँ पर Bitcoin को लेकर कुछ चीज़ें बोली हैं एंड उन चीज़ों की वजह से डेफिनेटली यहाँ पर मार्केट के ऊपर इम्पैक्ट देखने के लिए हमें मिला है। एंड इन्होंने यहाँ पर ये बोला है कि Bitcoin एज अ उन्हें स्कैम लग रहा है एंड ये यहाँ पर थ्रेट हो सकता है डॉलर को। सो बेसिकली अगर देखा जाए उनके इंटरव्यू के अंदर उनका ये मतलब था कि डॉलर को कहीं ना कहीं जो Bitcoin है वो यहाँ पर ओवरकम कर सकता है एंड इस वजह से वो Bitcoin को जो स्कैम है वो यहाँ पर मार रहे हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा फ्लक्चुएशन होता है। हालांकि इसके ऊपर बहुत सारे मीम भी बन रहे हैं क्योंकि इन्होंने यहाँ पर Bitcoin को लेकर ऐसी चीज़ें यहाँ पर बोली है, पर डेफिनेटली इसका इम्पैक्ट हमें देखने के लिए मिला है मार्केट के ऊपर। सेकंड यहाँ पर बात करें एक और न्यूज़ है वो है चाइना की तरफ से। आप सभी लोगों को पता है चाइना की तरफ से ऐसी जो फड हैं वो हमेशा मार्केट के अंदर निकल कर के आते रहते हैं एंड कभी ये जो फड हैं वो यहाँ पर रियल भी रहते हैं एंड कभी यहाँ पर कंप्लीटली फेक रहते हैं। कई बार चाइना यहाँ पर मार्केट को मैनिपुलेट करने के लिए ट्राई कर चुका है। यहाँ पर बात करें टाइम टू टाइम बहुत सारी न्यूज़ निकल करके आती रहती हैं, बट हाल ही के अंदर जो न्यूज़ निकल करके आई है उसके अंदर ये दिया हुआ है कि चाइना जो है यहाँ पर वो अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर जितने भी क्रिप्टो रिलेटेड अकाउंट है उन सभी को यहाँ पर ब्लॉक कर दिया गया है। अब इस न्यूज़ के बाद काफ़ी ज़्यादा पैनिक जो है वो लोगों में क्रिएट हो गया क्योंकि इंडिया के अंदर भी बहुत सारे अकाउंट हैं क्रिप्टो से रिलेटेड एंड चाइना अगर ऐसा कोई स्टेप यहाँ पर ले रही है तो क्या इंडिया के अंदर भी ऐसा कोई स्टेप लिया जा सकता है। इस वजह से काफ़ी ज़्यादा पैनिक जो है वो मार्केट के अंदर यहाँ पर क्रिएट हुआ एंड इसी की वजह से हमने मार्केट के अंदर यहाँ पर काफ़ी मेजर करेक्शन देखा। तो ये जो करेक्शन अब हमें यहाँ पर देखने के लिए मिला है ये किस डायरेक्शन में मूव हो सकता है, क्या हम बेरिश मोड के अंदर यहाँ पर चले गए हैं ऑलरेडी या फिर अभी भी बुलिश जोन के अंदर हम यहाँ पर जा सकते हैं। तो उसके लिए मैं डायरेक्टली आपको लेकर के चलती हूँ bitcoin के चार्ट के ऊपर। हम यहाँ पर करते हैं इसकी टेक्निकल एनालिसिस। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मैंने bitcoin का फोर आवर्स का चार्ट लिया हुआ है एंड इस चार्ट के अंदर दो एक्यूमुलेशन जोन जो है वो यहाँ पर फॉर्म हो रहा है। फर्स्ट जो एक्यूमुलेशन जोन है इसके अंदर फिलहाल हम करेंटली यहाँ पर ट्रेड कर रहे हैं एंड ये फर्स्ट टाइम नहीं है बल्कि हम लास्ट टाइम भी यहाँ पर कुछ मंथ के लिए इस जोन के अंदर यहाँ पर मूव कर चुके हैं। bitcoin इस जोन के अंदर भी कुछ टाइम के लिए यहाँ पर रह चुका है। सेम चीज़ यहाँ पर रिपीट हो रही है। अब अगर बात करें यहाँ से क्या पॉसिबल मूव इसका बन सकता है, तो दो मूव है। फर्स्ट तो ये है कि अगर ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करता है एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन को यहाँ पर ब्रेक करता है तो हम यहाँ पर सेकेंड एक्यूमुलेशन जोन के अंदर जाते हैं। एंड ये जो जोन है इसके अंदर पास्ट में भी यहाँ पर bitcoin कुछ पीरियड ऑफ टाइम के लिए यहाँ पर मूव किया था, तो हो सकता है कि यहाँ पर भी जो bitcoin है वो कुछ पीरियड ऑफ टाइम के लिए इस जोन के अंदर, सेकेंड जोन के अंदर यहाँ पर मूव करता रहे। बट अगर हम यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हमारा एक्यूमुलेशन जोन फर्स्ट है, अगर इसको यहाँ पर 40 के अराउंड पर ब्रेक कर देता है bitcoin तो अगेन हम यहाँ पर बुलिश मोड के अंदर आ जाएंगे। बट यहाँ पर ये जो जोन, जब ये 40 का जोन यहाँ पर bitcoin ब्रेक करेगा, इस टाइम पर हैवी वॉल्यूम के साथ इसको ब्रेक करना चाहिए, तभी हम बुलिश जोन के अंदर यहाँ पर जाएंगे। अदरवाइज जो bitcoin है वो यहाँ पर दो जोन के अंदर ट्रेवल कर सकता है, जो कि पहला यहाँ पर आप देख सकते हैं जोन वन है एंड सेकंड जो है वो यहाँ पर जोन टू है। इन दोनों जोन के अंदर जो bitcoin है वो यहाँ पर मूव करता रह सकता है। इसके साथ ही साथ मार्केट के अंदर काफी सारी पॉजिटिव न्यूज भी निकल करके आ रही है एंड मुझे लगता है ये जो पॉजिटिव न्यूज है वो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के अंदर bitcoin के ऊपर इंपैक्ट डाल सकती है। फर्स्ट यहाँ पर बात करें जो न्यूज़ है वो ये है कि एक कंट्री है यहाँ पर एल साल्वाडोर, जिसके प्रेसिडेंट ने यहाँ पर कल अनाउंस किया है कि वो bitcoin को एज अ लीगल टेंडर अपनी कंट्री के अंदर मानेंगे। इसके अलावा उन्हीं को ज्वाइन करते हुए एक पनामा एंड पैरागुआ कंट्री है जिसने यहाँ पर bitcoin के एडॉप्शन को लेकर के बात बोली है। अब यहाँ पर जहाँ पर कंट्रीज एक के बाद एक bitcoin को एडॉप्ट करने के लिए बोल रही हैं, एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ अगर उसको एज अ लीगल टेंडर कोई कंट्री यहाँ पर एक्सेप्ट कर रही है तो ये काफ़ी बड़ी बात है bitcoin के लिए। इसके अलावा जो माइक्रो स्ट्रेटेजी कंपनी है वो अगेन bitcoin को यहाँ पर बाय करने वाली है एंड इसके लिए वो यहाँ पर अपने कॉर्पोरेट जो बॉन्ड्स हैं उनको सेल करने वाली है। एंड ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है क्योंकि आप सभी लोगों को पता है माइक्रो स्ट्रेटेजी जो कंपनी है वो यहाँ पर हर एक डिप के अंदर bitcoin को बाय कर रही है। ऑलमोस्ट हर एक डिप के अंदर उसने bitcoin को यहाँ पर बाय किया है एंड बहुत ही ज़्यादा अमाउंट के अंदर बाय किया है। एंड जब भी मार्केट यहाँ पर करेक्शन लेती है, जो माइक्रो स्ट्रेटेजी के सीईओ हैं वो यहाँ पर पोस्ट डालते हैं कि हम bitcoin को यहाँ पर बाय करने वाले हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव न्यूज़ है एंड मार्केट के अंदर डेफिनेटली यहाँ पर इंपैक्ट जो है वो यहाँ पर डालने वाली है। आपके ओपिनियन क्या है, bitcoin यहाँ से क्या नेक्स्ट मूव ले सकता है, क्या आपको लगता है bitcoin का नेक्स्ट क्या टारगेट रहेगा?
आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ट्रंप की न्यूज़ के ऊपर आपकी क्या ओपिनियन है, आप मुझे ये भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यही मुझे मोटिवेट करता है आप लोग के लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव कंटेंट लेकर के आने के लिए। Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन ज़रूर हो जाए, क्योंकि जो भी इंस्टेंट अपडेट होती है, कोई इन्फॉर्मेशन होती है, न्यूज़ होती है क्रिप्टो के रिगार्डिंग, मैं आप लोग के साथ वहाँ पर सबसे इंस्टेंट शेयर करती हूँ। सो उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर करें कि चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि इसी तरह की वीडियोज़ मैं आप लोग लाती रहती हूँ, जो कि उम्मीद करती हूँ आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.